Episode 51 की स्टार्टिंग होती है और हमें जियान दिखाया जाता है जो कि फेंग सिटी पहुंच चुका होता है और उसे जब गीली देखता है तो बोलता है कि फाइनली तुम वापस आ गए। तभी जियान अपने दोस्तों के बारे में बताता है गीली को और बोलता है कि ये भी हमारे साथ चलेंगे जीमा एम्पायर। तो गीली भी उनको thank you बोलता है साथ देने के लिए। और फिर जिन आगे आता है और उन तीन लोगों से बोलता है आप लोगों ने अपना प्रॉमिस को पूरा किया जो आप यहाँ पर आए उसके लिए thank you so much. और एक बात का ध्यान रखना, ये जो सफर है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है और मैं आप सभी से यही उम्मीद करूंगा जब हमारी मिस्ट्री क्लाउड से फाइट होगी तब आप सभी लोग अपना बेस्ट दोगे और मैदान छोड़ के नहीं भागोगे। तो बुड्ढा सेक्ट लीडर बोलता है मास्टर जी ना बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए क्योंकि अब हम सभी लोग एक ही बोट के अंदर है, अगर बोट डूबी तो हम सभी डूबेंगे, इसलिए हम लोग ऐसा कोई भी चूतिया पानी करेंगे जिससे हम सभी के लेने के देने पड़ जाए, हम सभी लोग डट कर इसका सामना करेंगे। तो ये सुन के जियान बोलता है यही अच्छा रहेगा और साथ ही ये जैसे ही काम खत्म हो जाएगा उसके बाद जियान आप सभी को रिवॉर्ड देगा। ये सुन के वो लोग काफी तक खुश हो जाते और वो जियान को thank you बोलते हैं। और फिर जियान गिली से इशारे बोलता है कि चलो चलते हैं। तभी गिली एक सीटी बजाता है तो वहाँ पे काफी सारे ग्रेफिन आ जाते हैं और ये सब देखकर वहाँ के लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। और फिर जियान अपने विंग्स बाहर निकालता है और सबसे आगे वाले ग्रेफिन पे आके खड़ा हो जाता है और फिर एक एक करके जियान के सभी दोस्त भी उसी ग्रेफिन के ऊपर आ जाते हैं। और फिर गिली भी अपने सभी वॉरियर से बोलता है कि चलो चलते हैं। ये सुनते वो सभी लोग भी अलग अलग ग्रेफिनों पे जाकर बैठ जाते हैं। और फिर जियान अपना हाथ उठाता है और बोलता है चलो जीमा एम्पायर की तरफ। ये सुनते वो सभी के सभी ग्रेफिन आगे बढ़ने लगते हैं जीमा एम्पायर की तरफ। और फिर जियान जीमा एम्पायर की तरफ देखता है और बोलता है जीमा एम्पायर और मिस्ट्री क्लाउड सेक्ट जियान वापस आ रहा है। और फिर सीन चेंज हो जाता है, फिर हमें मिस्ट्री क्लाउड सेक्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एक हॉल के अंदर हमारी प्यारी दुलारी यूनियन बैठी हुई होती है। तभी उसके हॉल का गेट खुलता है और वहाँ पे आ जाता है यूनसेन और वो यूनियन से बोलता है क्या तुम अभी भी मुझसे नाराज हो। तो ये सुन के यूनियन बोलती है कि मास्टर आज आपको कैसे टाइम मिल गया मुझसे मिलने का। तो ये सुन के यूनियन थोड़ा सा निराश हो जाता है और यूनियन से बोलता है क्या तुम उस बात को भूल नहीं सकती जो मैंने जीव कबीले के साथ किया, और क्या तुम उन सभी बातों को भूल गई कि मैंने तुम्हें किस तरीके से कल्टीवेट करना सिखाया था। तो ये सुन के यूनियन बोलती कि मुझे सब कुछ याद है कि मास्टर ने मुझे किस तरीके से कल्टीवेशन कराया था और ये बात मुझे हमेशा याद रहेगी, पर आपने जो छोटी सी जीव फैमिली के साथ किया उस बात को मैं नहीं भूल सकती हूँ और इस बात का जियान आपसे जरूर बदला लेगा। तो ये सुन के यूनसेन बोलता है जियान बस एक छोटा सा टैलेंटेड बच्चा है और उसकी इतनी ज्यादा औकात नहीं जो मेरा कुछ बिगाड़ पाए, और साथ ही मैंने उसकी तीन साल से कोई भी खबर भी नहीं सुनी, इस वजह से मुझे लगता है वो अभी तक तो मर चुका होगा, इसलिए अब तुम भी उसे भूल जाओ और फिर मैं तुम्हें फिर से मिस्टी क्लाउड से का लीडर बना देता, पर तुम्हारी हालत को देख के लगता है कि तुम अभी भी उस बात से बाहर नहीं आ पाई हो। और रही बात उस जीव फैमिली के मेंबरों की, तो मुझे कुछ ही टाइम पहले उनके बारे में पता चला कि वो कहाँ पर छुपे हुए हैं और उन जीव फैमिली के मेंबरों की जो रक्षा कर रहा है वो प्राइमर क्लैन है, इसलिए इस बार जो भी आएगा मेरे सामने मैं सभी को मार डालूंगा, चाहे फिर वो पूरा जीवा एम्पायर क्यों ना हो। ये सुन के यूनियन डर जाती और खड़ी होती और बोलती मास्टर आप ऐसा नहीं कर सकते हो प्राइमर क्लैन के साथ, क्योंकि अगर आप ऐसा करते तो पूरा जीमा एम्पायर मिस्टी क्लाउड के खिलाफ हो जाएगा और फिर सभी के सभी मिस्टी क्लाउड से को ही टारगेट करेंगे। तो ये सुनते का यूनसेन बोलता है उन सभी की इतनी ज्यादा हिम्मत नहीं जो हमारा कुछ भी बिगाड़ पाए, और अगर वो सभी लोग मिल भी जाते और मिस्टी क्लाउड के ऊपर हमला करते तो मैं एक ही बार में सभी को मार डालूंगा। ये सुन के यूनियन डर जाती और बोलती कि मास्टर आप जिद्दी मत बनो, आपकी इस जिद की वजह से हमारा मिस्टी क्लाउड से आप पूरी तरीके से तबाह कर दोगे। ये सुन के यूनसन गुस्से आ जाता है और बोलता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरीके से बात करने की, और जो मिस्टी क्लाउड है वो मेरी वजह से तबाह नहीं होगा, वो बनेगा इस दुनिया का सबसे पावरफुल सेट, क्योंकि उसका जो लीडर था वो तो उस ऊंचाई तक नहीं ले जा पाया मिस्टी क्लाउड सेट को, पर मैं इसे सबसे पावरफुल सेट बनाऊंगा और तुम्हारे लिए भी यही अच्छा होगा कि तुम उन सभी बातों को भूल जाओ, भले ही वो जियन अभी जिंदा क्यों ना हो, तुम्हारा आगे चल के उसके साथ कुछ नहीं होने वाला है। और ये उनकी यूनसेन वहां से चला जाता है और यून के हॉल का गेट लगा देता है और वहीं पे बेचारी यूनियन फिर से उसी के अंदर कैद हो जाती जो कि काफी ज्यादा डरी हुई होती है। और फिर हमें प्राइमर क्लैन दिखाया जाता है जहाँ पे आइस एम्पर बोल रहे होते हैं या फिर तुमने हमें इतना जल्दी में क्यों बुलाया, तो या फिर उनके पास आती और बोलती कि मुझे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिली है, जो मिस्टी क्लाउड है उसके अंदर काफी सारे चेंजेस हो रहे हैं और साथ ही मुझे ऐसा लगता है कि उनको पता चल चुका है जो जी फैमिली के मेंबर वो अभी प्राइमल क्लैन के अंदर छुपे हुए हैं, इसलिए हमें जी फैमिली के मेंबरों की और भी ज्यादा प्रोटेक्शन बढ़ानी होगी। तो ये सुन के आइसन बोलते कहीं वो हमारे प्राइमल क्लैन के ऊपर तो हमला करने की नहीं सोच रहे। तो ये आफी बोलती मुझे इसके बारे में ज्यादा तो आइडिया नहीं क्योंकि उनकी जो मूवमेंट है वो बहुत ही ज्यादा सीक्रेट है और इस बात से मैं बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकती क्योंकि जो मिस्टी क्लाउड है वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है जीमा एम्पायर के अंदर। ये सुन के जियान का थर्ड भाई बोलता है क्या वो सच में ही प्राइमर क्लैन के ऊपर हमला करने की सोच रहे हैं क्या, और अगर वो ऐसा करने वाले तो सभी को प्राइमर क्लैन की मदद करनी होगी, वरना अकेले प्राइमर क्लैन मिस्टी क्लाउड को नहीं संभाल सकता है और मुझे इस बात का डर है कि प्राइमर क्लैन हार जाएगा। ये सब सुन के आइस एम्पर खड़े होते हैं और बोलते हैं चाहे कुछ भी हो हम इसका सामना करेंगे, बस जीव फैमिली को और भी ज्यादा केयरफुल होना होगा और साथ ही प्राइमर क्लैन के सभी मेंबरों से बोल दो एक बड़े बैटल के लिए तैयार हो जाएं क्योंकि मैं सर कटा सकता हूँ पर सर झुका नहीं सकता। तो याफी बोलती कि मैं तैयारियां करती हूँ और फिर आइस एम्पर जीडिंग से बोलती है तुम भी जीव फैमिली के सभी मेंबरों को छुपा के रखो, किसी को भी पता ना चले जीव फैमिली के बारे में। ये सुन के जीडिंग बोलता है कि सॉरी आइस एम्पर मुझे माफ कर देना, हमारी वजह से आप लोग भी प्रॉब्लम में पड़ गए। तो आइस बोलते तुम्हें ये सब बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि असली गुनहगार तो वो हुड्डा यूनसेन है। तो ये सुन के जीडिंग बोलता है आइस एम्पर आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मेरा थर्ड भाई बहुत ही जल्दी वापस आने वाला है और जब वो वापस आएगा तो वो मिस्टी क्लाउड सेक का नाम और निशान मिटा देगा। ये बात सुनते आइस एम्पर के फेस पे एक स्माइल आ जाती है और जीडिंग भी खुश होते हुए बोलता है मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मेरा भाई बहुत ही जल्दी वापस आने वाला है और उसके आते कर हम लोग मिस्टी क्लाउड सेक को बहुत ही आसानी से हरा देंगे। ये सब सुनते कर याफी भी खड़ी हो जाती है और बाहर की तरफ देखती हुई बोलती है मैं भी उसी दिन का इंतजार कर रही हूँ कि वो अब इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन चुका होगा कि वो हरा पाए उसे। और इसी उम्मीद के साथ सीन चेंज हो जाता है और फिर हमें जियान का काफी आना दिखाया जाता है जिसे एक महीना बीत चुका था सफर करते हुए। और यहीं पे जो जियान था वो बैठा हुआ कल्टीवेशन कर रहा होता है, तभी उसका कल्टीवेशन पूरा हो जाता है और वो खड़ा होता है और गिली से पूछता है कि हम लोग कहाँ पर पहुंच गए। तो गिली बोलता है कि हम लोग काफी ज्यादा आगे आ चुके हैं, अभी हम लोग वांग सिटी पहुंच चुके हैं और हम लोग इसी स्पीड से सफर करते रहे तो एक दो महीने के अंदर हम जीमा एम्पायर पहुंच जाएंगे। तो जियान बोलते जब से हम लोग निकले तो हमारे रास्ते में कोई प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं आई। तो जियान बोलते कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। तभी जियान को थोड़ा सा अजीब लगता है और बोलता है कि यहाँ पे इतनी ज्यादा शांति क्यों है, जिया कहाँ पर है, क्योंकि अगर जिया होती वो यहाँ पे आतंक रख रही होती। तो गिली बोलता है वो छोटी लड़की यहाँ पे काफी ज्यादा बोर हो रही होती है क्योंकि उसे ये सब चीजें काफी ज्यादा बोरिंग लग रही थी। तो ये सुन के जियान हंसने लगता है और बोलता है कि हाँ मुझे पता है क्योंकि वो काफी जल्दी बोर हो जाती है और साथ ही मैं यही सोच रहा था कि इतनी ज्यादा यहाँ पे शांति क्यों है जिया के होते हुए, पर अब मुझे उसके साथ रहते रहते उसकी आदत सी पड़ गई है, इसलिए उसके बिना रहना मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगता है। ये सब सुनते गिली भी एक छोटी सी स्माइल देता और बोलता कि बस एक प्रॉब्लम है जो काफी ज्यादा शॉकिंग थी, उसके साथ क्वीन मेडूसा है और आप तो जानते हो कि वो औरत कितनी ज्यादा खतरनाक है। तो ये सुन के जियान।
जियान बोलता है ये तो जिया के लिए अच्छा ही हुआ क्योंकि वो दोनों एक दूसरे के साथ ज्यादा टाइम बिताएंगे और वो जिया के साथ खेलेगी तो उन दोनों का जो रिलेशनशिप है वो काफी ज्यादा अच्छा हो जाएगा, क्योंकि उन दोनों की जो ओरिजिनल बॉडी वो एक मैजिकल बीस्ट की है, इस वजह से वो दोनों एक दूसरे की रिस्पेक्ट करेंगे। और साथ ही मुझे जिया को अपग्रेड करना है और क्वीन मेडूसा को एक करना है। और फिर सीन चेंज हो जाता है, फ्रॉम एक जंगल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जिया बोल रही होती है सिस्टर मुझे वो प्लेस मिल गई जहाँ पर अपने वो ट्रेजर्स मिलेंगे, क्योंकि वो ट्रेजर उस गुफा के अंदर है और जो उसकी प्रोटेक्शन कर रहा है वो मुझे थोड़ा सा पावरफुल सा लग रहा है। और साथ ही जिस आदमी की ये ट्रेजर्स है वो एक थाउजेंड लेवल का वॉरियर है और वो बहुत ही बड़ा लालची है, क्योंकि इस गुफा के अंदर जितने भी मेडिकल हब्स हैं वो सभी के सभी उसने किसी ना किसी से लूटे हैं और उसे इस बात का डर था कि कहीं उसके मेडिकल हब कोई चुरा ना ले, इसलिए उसने इस गुफा के अंदर उसे छुपा दिया और उसे ऐसा लगता होगा कि उसे कोई ढूंढ नहीं पाएगा। पर मैं तो खिलाड़ी हूँ, इस वजह से मुझे काफी दूर से इन मेडिकल हब्स की स्मेल आ गई और अगर मुझे इसके अंदर मेडिकल हब्स मिल जाते तो फिर मैं जियान से बोल सकती कि वो मेरे लिए पिल बना दे। और इनको लेना इतना ज्यादा आसान नहीं होगा क्योंकि ये सिक्स लेवल का मॉन्स्टर वो काफी ज्यादा पावरफुल है, पता नहीं अपन लोग इसको हरा पाएंगे कि नहीं हरा पाएंगे। तो ये सुन के क्वीन मेडूसा अपने स्वैग में बोलती है सिक्स लेवल के मॉन्स्टर को मारना कोई बड़ी बात नहीं है, पर अगर तुम शोर वगैरह नहीं मचाती हो तो तुम्हें इस प्रॉब्लम को फेस करना ही नहीं पड़ेगा। पर तभी ये थोड़ा सा सोचने लगती, तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वो क्वीन मेडूसा को बताती है। तो क्वीन मेडूसा भी झुक जाती और जिया उसके कान में बोलती ये सुन के क्वीन मेडूसा बोलती बहुत ही अच्छा आइडिया है, लेकिन ये जो मैजिकल बीस्ट है उसका जो लेवल है वो डाओ वंग लेवल के बराबर का है। तो ये सुन के एक प्यारी सी स्माइल देती और बोलती है मैंने तो बहुत बार इन मैजिकल बीस्टों के साथ खेला है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि ये ज्यादा मुश्किल होगा मेरे लिए। ये सब हरकतें देख के हमारी क्वीन मेडूसा का तो अलग ही रूप देखने को मिल जाता हमको। वो बहुत ही प्यार से जिया के सर को सहलाती और बोलती कि तुम अपना ख्याल रखना। और फिर हमें वो मैजिकल बीस्ट दिखाया जाता है जो कि सोने में लगा हुआ है। तभी जिया उसके पास पहुंच जाती है और उसमें थंडर जड़ देती है, जिस वजह से उसको 440 वोल्ट का झटका लग जाता है। और ये बोलते ओए मैजिकल बीस्ट मेरे साथ खेलेगा, और अपने मस्त मेडिकल हब्स खाती रहती। तभी वो मैजिकल बीस्ट भी खड़ा हो जाता है, जिसे देखिए जिया थोड़ी सी डर जाती है। तभी बोलते बच्चे तुम क्या करना चाहती हो। तो जी अपनी दुईकी को बाहर निकालती है और उसके ऊपर हमला कर देती है और बोलती कि मैं बस तुम्हें मारना चाहती हूँ। तो ये देखिए वो बोलता है कि बच्चे तुम्हें मरना है, और जिया के ऊपर ताड़ देता है। ये देखिए जो ओवर एक्टिंग करने लगती है डरने की और बोलती है बिल्ला तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो जिया को वक्त देख वो मैजिकल बीस्ट भी अपने विंग्स निकाल लेता और जिया के पीछे चला जाता है और उसके जाती वहाँ पे क्वीन मेडूसा आ जाती है और उस गुफा की सील्ड को देखने लगती है और फिर सील्ड के पास जाती और उसके पास जाके बोलती है ये सील्ड है तो काफी ज्यादा अच्छी पर फिर भी इतनी ज्यादा पावरफुल नहीं है। और फिर अपना हाथ उस सील्ड के ऊपर रख देती है और अपनी दुईकी से उस सील्ड को प्रेस करने लगती है और क्वीन मेडूसा की पावरफुल दुईकी की वजह से जो सील्ड होती है वो काफी ज्यादा कमजोर पड़ने लगती है। तभी क्वीन मेडूसा बोलती है साली टूट जा, ऐसा बोलती है जो सील्ड होती है वो चटकने लगती है और कुछ ही सेकंड के अंदर वो सील्ड टूट जाती है। और फिर क्वीन मेडूसा वहां से गायब होती और सीधा उस गुफा के अंदर। और यहीं पे हमारा क्यूट सा प्यारा दुलारा सा छोटा पैकेट भागने में लगा हुआ होता है और उसके पीछे वो मैजिकल बीस्ट लगा हुआ होता है। और जिया की स्पीड को देखिए बोलते बच्ची तेरी स्पीड तो काफी ज्यादा फास्ट है। तभी जिया एक पत्थर में लात मारती है जिस वजह से वो पत्थर जाके सीधा उस मैजिकल बीस्ट में पड़ता है और इस वजह से उसे गुस्सा आ जाता है और वो हमला करने लगता है अपने पंच से जिया के ऊपर। पर जिया होती है हमारी काफी ज्यादा फास्ट, इस वजह से वो सभी हमलों को डॉच कर देती है। पर जो मैजिकल बीस्ट है वो जिया के पीछे हाथ धो के पड़ जाता है, पर जिया काफी ज्यादा फास्ट होती है इस वजह से उसके सारे हमलों को डॉच करती जाती है। पर तभी वो जिया को पंजा मारने वाली होती है, तभी जिया अपने विंग्स निकालती है और उड़ जाती है आसमान में और बोलती है पागल बिल्ली क्या तुझे लगा था कि सिर्फ तेरे पास ही विंग्स हैं। और फिर वो आप सभी से ये बोलती है।
और इसी वजह से जो बिल्ला होता है एकदम से पागल हो जाता है और वो जिया के पीछे हाथ धो के पड़ जाता है, सभी पेड़ों को तोड़ ताड़ते हुए जिया का पीछा करने लगता है। पर जो छोटा पैकेट जितना ज्यादा नोटी उतनी ज्यादा चतुर है, इसलिए उससे बचते बचाते हुए एक पेड़ के सामने आके खड़ा हो जाता है और उसके सामने वो मैजिकल बीस्ट आ जाता है। तभी जिया अपने पैर से एक पेड़ को पीछे खिसकाने लगती है और वो मैजिकल बीस्ट जिया को मारने के लिए आगे बढ़ ही रहा होता है। तभी जिया बाउंसर फेंकती है और वो उसके ऊपर से निकल जाती है और उससे बोलती मोटे बिल्ले बाय बाय, और वहां से चली जाती है। वहीं पे मैजिकल बीस्ट जाके सीधा पेड़ से टकराता है, बेचारा उड़ता हुआ सीधा बाउंड्री लाइन के बाहर, और इस चौकी की वजह से उसकी जो हालत होती है वो काफी ज्यादा खराब हो जाती है और ये उसी के सामने से निकल जाती है। तभी उस बिल्ले को और भी ज्यादा गुस्सा आ जाती है और वो चिल्लाता है, ओए ऊदमी लड़की, तेरी इतनी ज्यादा हिम्मत हुई, तूने मुझे पागल बनाया, इसलिए ऊदमी बच्ची अब तुम मेरे हाथों से नहीं बच सकती। और फिर वो अपने मुंह से एनर्जी की बॉल बनाने लगता है और जिया के ऊपर हमला करने लगता है। पर वो एनर्जी की बॉल काफी ज्यादा पावरफुल होती है, पर जिया उनको सभी को डॉज करते हुए आगे बढ़ने लगती है। पर जो मैजिकल पीस था वो एकदम से बावला हो चुका था और वो लगे तेरी लगे तेरी जिया के ऊपर हमला करे जा रहा होता है। पर जिया भी उसके सभी हमलों से बचती हुई आगे बढ़ रही होती है। पर तभी वो जिया के चारों तरफ आग लगा देता है, जिस वजह से जिया बीच में ही फंस जाती है। और देखिए वो मैजिकल भी जोर जोर से हंसने लगता है और जिया से बोलता है कि बच्ची अब तुम मेरे हाथ से नहीं बच सकती हो, चाहे फिर तुम अपने विंग्स भी क्यों ना निकाल लो। और यहाँ पे जिया वो फिल्म को देख के काफी ज्यादा डर जाती है और वो मैजिकल भी चारों तरफ जिया के ऊपर हमला करे जा रहा होता है, जिस वजह से जो हमारा छोटा पैकेट होता है वो काफी ज्यादा डर जाता है। तभी वो जोर से चिल्लाता है, सिस्टर मेरी मदद करो। और जिया की पुकार दिखन जिया के सामने आ जाती है हमारी क्वीन मेडुसा। और तभी क्वीन मेडुसा एक स्लैश अटैक करती है, जिस वजह से सभी आग दूर हो जाती है और साथ ही वो मैजिकल बीस्ट भी। और हमारा छोटू पैकेट क्वीन मेडुसा के पीछे से छुप के देखता है और तभी वो मैजिकल बीस्ट भी क्वीन मेडुसा की तरफ देखता है और बोलता है ये तो डाउजोंग है। तभी क्वीन मेडुसा उससे बोलती है तुम भी एक मैजिकल बीस्ट हो और हम दोनों भी एक मैजिकल बीस्ट है, इस वजह से मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती हूँ, इस वजह से अपनी बोरी बिस्तर उठाओ और यहाँ से फूट लो। और ये पीछे से छुपी हुई जिया देख रही होती है। तभी क्वीन मेडुसा उसे एक स्पेस स्टोरिंग देती है और जिया उसे ले लेती है और वो काफी ज्यादा खुश हो जाती है और बोलती है कि तुमने कर दिखाया। तो क्वीन मेडुसा बोलती है हाँ, और इसके अंदर ही सारे वो मेडिकल हब्स हैं। और उस रिंग को देख के मैजिकल बीस्ट बोलता है कि उसके अंदर मेरे मास्टर की ट्रेजर्स हैं और जब उनको इसके बारे में पता चलेगा तो वो तो बाबले हो जाएंगे और वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, यार मैं तो गया, मेरा तो करियर खत्म, मैं तो गियो। तभी जिया आगे आती और बोलती क्या तू रोने में लगा हुआ है, किसी का पालतू कुत्ता बनने से अच्छा बढ़िया मेरी तरह आजाद घूम। तो मैजिकल बीस्ट बोलते कि मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि उन लोगों ने मेरे ऊपर एक सील लगा दी, जिस वजह से अगर मैं गुफा की रक्षा नहीं करता हूँ तो वो लोग मुझे ट्रैक कर लेंगे और आकर मुझे मार डालेंगे। और वो अपनी पावर को एक्टिवेट कर लेता और बोलता कि उसे मुझे दे दो, और वो हमला करने के लिए आगे आने लगती। तभी क्वीन मेडुसा गायब होती और उसके पास पहुंच जाती है और अपनी देखिए अपने हाथ में लगाती और उसमें एक बहुत ही पावरफुल चमाट जड़ देती है, जिस वजह से वहां पे काफी बड़ा ब्लास्ट होता है और वो मैजिकल बीस्ट काफी दूर जाके गिरता है और उसकी जो सील्ड होती है वो क्वीन मेडुसा के हाथ में और क्वीन मेडुसा उसी के सामने फेंक देती है। और वहीं पे वो देख के वो काफी ज्यादा खुश हो जाता है और बोलता है कि मैं फाइनली आजाद हो गया, अब मेरी कोई भी बाउंड्री नहीं है और mister Daozong thank you so much. तभी जी अपना स्वैग मारते हुए बोलती है क्या तुम अभी भी मुझसे फाइट करना चाहती हो? तो वो मैजिकल बीस्ट बोलता है बिल्कुल भी नहीं, और साथ ही आप उस कमीनी लीडर की आपको जो चीज चाहिए आप वो ले सकती हो, क्योंकि आप उस चीज को लेना एकदम डिजर्व करती हो, क्योंकि अब मुझे उसके लिए काम करने की कोई भी जरूरत नहीं, क्योंकि अब मैं पूरी तरीके से आजाद हूँ। और ये बोल के वो वहां से चला जाता है। वहीं पे जिया ये सब देख के काफी ज्यादा खुश हो रही होती है। तभी क्वीन मेडुसा उसके सर को सहलाती है और बोलती है तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? तो जिया बोलती है कि मेरे पास कायलीन है, इस वजह से मुझे कुछ नहीं हो सकता। तो क्वीन मेडुसा इस टोन में बात करती है। इस टोन के अंदर आप लोगों ने कभी भी क्वीन मेडुसा को नहीं सुना होगा, बहुत ही ज्यादा प्यार से जिया से बोलती है कि तुम्हारा जो पोटेंशियल वो काफी ज्यादा है, मैं तो इस ह्यूमन बॉडी के अंदर फंस गई हूँ, इस वजह से मैं अपनी असली पावर का यूज नहीं कर सकती हूँ। तो जिया बोलते कोई बात नहीं, और जब जियान मेरे लिए बॉडी रिफाइनिंग पिल को बना देगा तब मैं भी अपनी असली बॉडी के अंदर आ जाऊंगी। और साथ ही मुझे जियान की मेडिकल पिल्स की काफी ज्यादा आदत सी पड़ गई है और इसी वजह से ये जो मेडिकल हब्स है वो मुझे बहुत ही ज्यादा गंदे लग रहे हैं। और यहाँ पे जियान का नाम सुन के क्वीन मेडुसा थोड़ी सी सीरियस होती है और बोलती है पता नहीं वो लड़का अपने प्रॉमिस कब पूरे करेगा जो उसने लोगों से कर रखे हैं। तभी छोटा पैकेट बोलता है कि आप जियान से नफरत क्यों करती हो, आप उस पर ट्रस्ट क्यों नहीं करती हो, मुझे तो वो काफी ज्यादा पसंद है। वहीं पे क्वीन मेडुसा किसी और ही ख्यालों में चली जाती है। तभी जिया उसको बुलाती है सिस्टर, तो क्वीन मेडुसा होश में आ जाती है और बोलती है कि चलो चले, और वो दोनों वहां से जाने लगते हैं। तभी जियान का हमें काफियाना दिखाया जाता है। तभी जियान की ग्रेफिन के ऊपर क्वीन मेडुसा और जिया आ जाते हैं। तभी जिया अपनी बॉडी स्ट्रेस करती बोलती कि फाइनली सेफली आ गए। तो जियान भी उनको देख लेता और उनके पास आता है और बोलता है कि तुम दोनों कहाँ पर गए थे। तो जिया कूदते हुए जियान के पास आती है। तभी जियान को स्मेल आती है मेडिकल हब्स की। तो जिया बोलती है कि तुमने सही पहचाना, और वो सारे मेडिकल हब्स जियान के सामने रख देती है और बोलती है कि तुम इन सभी मेडिकल हब्स को रख लो, इसकी मदद से तुम मेरी सिस्टर काइलिन के लिए एक पिल बना पाओगे और साथ ही मेरे लिए भी टेस्टी टेस्टी पिल बना पाओगे। और फिर जब जियान उन मेडिकल हब्स को देखता तो वो काफी ज्यादा शॉक हो जाता है क्योंकि वो काफी ज्यादा रेयर मेडिकल हब्स थे, जिसमें से एक ड्रैगन हब्स था और साथ ही एक्सट्रीमली कोल्ड गैंडोमा। तभी जियान जिया से पूछता है कि तुम्हें ये सब कहाँ से मिले, तो जिया बड़ी खुश होती है, बोलती है कि ये मुझे मेडिकल केव्स के अंदर से मिले सारे ट्रेजर्स। और जियान को दाल में कुछ काला लगता है, इस वजह से वो क्वीन मेडुसा के पास जाता है और बोलता है केव्स में कहाँ से आई ये सब, क्योंकि ये काफी ज्यादा रेयर है और तुम जिया को अपने साथ इसलिए लेगी चोरी करने के लिए, और अगर वहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो जाती तो उसका जवाब कौन देता। तो ये सुन के क्वीन मेडुसा बोलती कि मैं बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं चाहती हूँ जब पिल बनाने की बारी है, और तुम ये बोलो सोल रिकवरी पिल बनाने के लिए जो मेडिकल हब्स चाहिए वो मेरे पास है ही नहीं है, क्योंकि अब मैं ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता। ये सुन के जियान को काफी देर गुस्सा आता है और क्वीन मेडुसा से कुछ बोलने वाला ही होता है। तभी बीच में जिया टपक पड़ती है और बोलती है जियान तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, सिस्टर काइलिन आपको कोई भी प्रॉब्लम में नहीं डालना चाहती है, वो तो बस आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहती है। तो क्वीन मेडुसा बोलती है कि इसको समझ में नहीं आएगा, और वो सारे मेडिकल हब खुद रख लेती है। और फिर जियान गुस्से से बोलता है आज के बाद तुम दोनों मेरी परमिशन के बिना कहीं भी नहीं जाओगी। और ये सुन के क्वीन मेडुसा को काफी तेज गुस्सा आता है और वो वहां से जाने लगता है। तभी पीछे से जिया चिल्लाती बोलती है सिस्टर सिस्टर रुको, और क्वीन मेडुसा के पास जाके बोलती गुस्सा मत हो। और फिर जियान गुस्से से गीली से बोलता है कि स्पीड को और भी ज्यादा फास्ट कर दो। तो ये सुन के गीली बोलता है कि ये एपिसोड ये पे खत्म हो गया, आगे की स्पीड अपन लोग बाद में देखेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो को लाइक कर दो और साथ ही कमेंट करके बताओ कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा, और साथ ही ये बताओ कि आपको ऑफिशियल एपिसोड टेलीग्राम चैनल पे फोर के में देखना है या फिर इंग्लिश सबटाइटल के साथ। और टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।